सैनिटाइजर अभी बहुत ज्यादा महेंगे बिक रहे हैं, सैनिटाइजर बनाने का भी सिंपल तरीका है, आपका जो आफ्टर शेव होता है या डॉक्टर स्पिरिट होती है, जो स्पिरिट होती है, उसको आप आदे भाग में नॉर्मल पानी से मिलाएं, विसलेरी के पानी से जो नॉन कंटैमिनिटेड है, या एलोवेरा जूस से भी आप उसको मिला सकते हैं, इट कैन भी यूज़ जाजर सैनिटाइजर, आपको कोई N95 या स्पेशल मास्क की जरुवत नहीं है, आप अपने घर में मास्क बना सकते हैं, जिसको हम बोलते हैं, उसको मास्क को आप गरम पानी में धोईए, सैबलोन डालके, मैं एक्स्ट्रा आपको वो बता रहा हूँ, धूब में सुखाईए और प्रेस करके पहन लीजे, तो अगर आपने तीन-चार मास्क बना लिए, तो उसको आप बार-बार रिपीट कर सकते हैं, जैसा कलेक्टर सामने बताया, 50 रु या आफ्टर शेफ तो हर जगे मिलता साहब, उसको आधे पानी में मिलाए कि उसकी कॉंटिटी बढ़ जया और उसको यूज करें, सारे हॉस्पिडिल्स में, कलेक्टर साहब ने हमको इंफोर्मेशन दे दी है, हम लोग सारे हॉस्पिडिल्स में भी स्क्रीनिंग के लिए तयार हैं, यह अभी बिमारी उस तरीके से फैली नहीं है, जिस तरीके से इसको प्रसारित किया जा रहा है, चायना चाहें, यह सबसे ज़्यादा थी, 2% जो इसकी मॉटालिटी है, वो बिमार लोगों में हैं, और 47% सब क्लिनिकल केस हैं, सब क्लिनिकल केस मतलब जिनके अं ज्यादा लेंगे, तो बॉडी से एक्सक्रीट हो जाएगा, कोई नुकसान नहीं होगा, विटिमिन C लें, 8 घंटे की नीन लें, स्ट्रेस फ्री रहें, बाकि नेबू पानी पी हैं, कलेक्टर साब बताई चुके हैं, कि आप क्लोस प्रॉक्सिमिटी में ना आ है, एक दू बहवनाएं कम है, 90% is dry cough, मतलब कोई खकार नहीं आती उनके सिर्में, droplet infection से फैलता है, और जो कच्रे एक खटे होने वाली जगाएं, उन पे करोना वाइरस ग्रो करता है, डस्बिन के आजू-बाजू, जहां पत्तियां पड़ी हुई है, इन जगाओं को अपन खुद भी ह और सिडिजन साफ कर सकते हैं,